नमस्कार आप देखने 12 समाचार मैं हूं सुंदर्जी आज बात करेंगे लोकसवा चुनाव की यहां अलीगर में दूसरे चण का मद्दान सपन रोचुका है और हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए अलीगर के बरिष्ट पत्रकार इनसे जानेंगे अलीगर में जो दूतिये चण में लोकसवा का चुनाव हुआ है इसमें किस तरीके का समीकर रहा है और क्या जो बोटो परसेंटेज डाउन रही है इसका लोकसवा चुनाव में कितना असर मिलेगा क्योंकि यहां 2014 से लेकर 2024 तक भारदी जंता पार्टी के 37 गौतम लोकसवा से सांसत थे और पुन है 2024 में उन्हाइं प्रत्यासी चुना गया है उनकी टकर पर समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी चौद्री भिजंदर सिंहें और भाँजन समाज पार्टी के ऐतेंदुरु पाद्या बंटी सार क्या नाम है आपका और इस बार का चुनाव किस समीकर के तहत एक तो गर्मी अधिक गर्मी होने के कारण दूसरा भाजपा के प्रितियासी से जंता का थोड़ा बहुत नाराजगी और उसी का पेड़ना हुआ कि हम जो उमीद लगा रहे थे कि 7-7% मर्दान होगा वो मर्दान जो है वो 56-57 के बीच में आठे अठक जा नाराजगी की बज़े है या फिर गर्मी का मुक्य बज़े रही है तो दोनोे में मुक्ष है इसमें यह कहना खाली गर्मी या नाराजगी नाराजगी तो ही फिर भी केंदी नेत्युत ने उनको टिकिट दिया और उनका समर्थन भी अलीगड़ में दिखाई दे रहा है दूतरी गर्मी की वज़े से तो आपने देखा होगा हमारे माननी प्रदानमंत्री या उनकी रैली में भी जनता कम गई अन्य रैलियों में भी जनता कम आई गर्मी करता एक बहुत बड़ा फेटर है तोर भी लोग है इनसे जानेंगे सर क्या नाम है आपका और जो इस वार का लोकस्वा चुनाव अलीगड में बोटो परसेंटेज कम रहना या पर प्रत्या सिह के बिरोद में लोगों ने जो लंबे समय से बिरोद करके चला रहे तो किया मुक्गे बजही है इसके डापै बेड करता हुआ है यह गोतिस लिए इनके और यह करता तो माधान कहीं है नहीं आप बादरी जीत हार की मैं समझत हूँ जीत हार की जादा वारती जंदा पार्टी जन्दा पार्टी तो दो लाग की बोड़ों का फरक प्रचासी माने वाला है अब पचास आर डिफिरेंस रहे गया यहांता कि मेरी मानना है जो है वही अपकी बार प्रचासी को हाज जीत में कम बढ़ करेंगे अधिकारी और अनलोगों ने चुनाब को बढ़ाने के लिए तमाम केमपेंग नहीं कर पाई अपकी चुनाब में कोई केमपेंग काम नहीं कर पाई यह बात की थोड़ा समीकर यह भी है कि घावां में कटाई भी चल लए फसल भी चल लए गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो कम नहीं है मैं देख रहा हूं ओल ओवर इंडिया में भी आप महल देखें खास्तोर से यूपी में परसेंटेज हर जगे कम हुआ है जासे मत्रा देख लो गाजियावाद देख लो यहां भी कम हुआ है और भी लोग है सर आपने चुनाब को बहुत मजदीक से देखा है आगर देखें हम अगर बात करें तो अगर भारतिहंता पार्टी से ही इंडियाया फ्सक्राइफ रही करका चुछ कोर घू लोग के द्वारा जो लोग भीड लाई जाने का उनके द्वारा जो कहीं बादा किया गया था कि हम भारी मात्रा में एक लाग से अधिक लोग आएंगे उस तरह की वेवस्थाएं की गई थी लेकिन जो है उस तरह की भीड महां नहीं आई और प्रधानमंति की स्पीज के बार लोगों करें 14 की बात करें तो कहीं हिंदुत के नाम पर बहुत सारे जो तमाम जाट समझाए था उसके द्वारा जो बीजेपी को बोटिंग की गई थी लेकिन इस वार कहीं कहीं जो है जाट प्रतियासी जब आ गया गटवंदन का तो उनका मन भारती इंता पार्टी से चिटकता द नाए गए उनको लेकर के लोगों के अंदर को नाराजगिया थी तमाम सोशल मीडिया और तमाम तरह के अन जो है तरह से जो है कहीं की चीज़ें जो तमाम ऐसी चीज़ें निकल के आई जिनको लेकर के लोगों के मन में एक नाराजगी थी वहीं वहीं है कोर वोट हम बात कर करे तो प्रामाणों कके द्वारा जो जो है कहईन कहीं जैसे द्वारा एक ब्रहामण परत्याषी यहां उतारा गया और प्रहम मनों को लगआ के हमारी संक्या बहुत आदायत है यहाँ पर लेकर मारा आदमी क्यों यहां पर नहीं है कोई तो भी जो है कि डाइबड हुए बीजेपी से हटे और उनके द्वारा जो है प्रत्यासी तरफ गए जो है और कहिंगे कह सकते हैं इसी तरह से अतरोली विधान सभा की अगर आप बात करेंगे तो अतरोली विधान सभा में इस तरह का माहौल देखने को मिले के वहां जो समलोग कल्या पराज की जिए थी कि पूरे 10 साल की अगर बात करें तो कहीं कहीं बीजेपी के जो प्रत्यासी थे उनको गाउं में छेतर में नहीं देखा गया यह लोगों के अंदर बार बार हर बूत पर बात आती थी कि हमने कोई प्रत्यासी नहीं देखा हमने जो है कि हमारे प्रत्यास से आती है यहां लोगों को तो वो क्या मोदी के पाद जाएंगे लोग के इस तरह की बात हम लोगों से भी वहां की गई बूतों पर किसा आगर हमारे घर में हमाएं कोई समस्य आएगी तो कि हम मोदी जी को ढूड़ने जाएंगे तो प्रतियासी हमें मिलता नहीं प्रतियासी युद्वारा बोट दिया गया तो वो लोग सब डाइवर्ड हुए इस वार जो है समाजवादी पार्टी कांग्रिज गटवंदन के प्रत्यासी प्रत्त तो यह कह सकते हैं कि अच्छा अलावा इसके सहर की अगर हम बात करें सहर विधानसवा कोल विधानसवा के अंदर जो बैस समाज है उनमें से ऐसे बहुत सारे चाहिए